हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे यूपी बिहार का फेमस डिश बाटी चोखा चने के सत्तू से भरा हुआ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी को Supriya's Corner में। तो बाटी बना रही हूँ मैं तीन लोगों के लिए। तो यहाँ मैंने तीन कप आटा लिया है और चने का सत्तू लिया है थोड़ी क्वांटिटी में। तो सत्तू को रखते हैं पहले साइड में और आटे को लगा लेते हैं बाटी के जैसे बनता है वैसा। तो यहाँ आटे में मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ। सरसों का तेल का मैं मोयन डाल रही हूँ, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल और घी का डाल सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल की सौंधी खुशबू ना बहुत ही अच्छी लगती है। और आटे में मैंने डाल दिया थोड़ा सा नमक और डाल दूँगी थोड़ी सी मंगरेला, कलौंजी इसको जो भी आप बोलते हैं, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। और बस अब हमें थोड़ा सा मैंने मोयन और डाल दिया, मुझे कम लग रहा था। तो मोयन को बहुत अच्छे से आटे में मिक्स कर लेना है। तेल को जैसे आटा बाइंड होने लगे वैसे उस तरीके का हमें बना लेना है। बिहार का बहुत ही फेमस डिश है दोस्तों बाटी चोखा, और मुझे भी पर्सनली ये बहुत पसंद है। मतलब मैं कहीं जाती हूँ तो और कुछ खाऊं ना खाऊं, बाटी चोखा तो मुझे बाहर का भी बहुत पसंद है और मैं घर में भी हमेशा बनाती हूँ। तो आप देखिए इस तरीके से मोयन एकदम परफेक्टली बन गया है, आटा बाइंड होने लगा है। और अब हमें क्या करना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटे को बहुत ही टाइटली गूँथ लेना है। जैसे हम पूड़ी का आटा बनाते हैं ना, उससे भी कड़ा आटा हमें गूँथना है। तो थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़ेगी बाटी का आटा लगाते टाइम, और बहुत ही मेहनत लगाते जाओ और इसको अच्छे से गूँथते जाओ, तब जा कर के हमारा बाटी का आटा तैयार होता है। तो बस थोड़े थोड़ी क्वांटिटी में पानी डालते हुए मैंने कड़े से आटे को तैयार कर लिया। ये बहुत ही टाइट आटा लग के तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं, क्योंकि इसको गूँथने में भी काफ़ी मेहनत लगती है। तो अब आटा हमारा तैयार हो गया है। अब मैं इसे ढक कर के रख दे रही हूँ। तो तब तक चलिए चने का सत्तू तैयार कर लेते हैं। तो सत्तू के लिए क्या करें, मैंने थोड़ा सा चना का सत्तू लिया है, मैं ज़्यादा नहीं भरूंगी इसमें। और इस सत्तू को मैंने ट्रांसफ़र कर लिया दूसरे बड़े बाउल में, ताकि इसमें सारी चीज़ें मैं अच्छे से मिक्स कर सकूं। यहाँ पे मैंने लिया है अजवाइन, जीरा और मंगरेला। ये हम लोग बाटी का मसाला बोलते हैं, चने के सत्तू का मसाला हम लोग इसी को तैयार करते हैं। और इसको हमें अच्छे से क्रश करके इसको इसमें डाल देना है। तो ये चने के सत्तू में इसका मसाला पड़ गया। अब हमें इसमें सरसों का तेल डालना है। तो तेल को हमें थोड़े अच्छे क्वांटिटी में डालना है। तो यहाँ तेल पड़ गया। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करके देख लेते हैं कि तेल हमें अभी और कितना चाहिए, चाहिए या नहीं चाहिए। तो ये देखिए तेल बहुत ही परफेक्टली अच्छा पड़ा हुआ है। अब इसे मैंने मिक्स कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए प्याज, हरी मिर्च और लहसुन। तो तीनों चीज़ों को हम डाल लेते हैं। यहाँ प्याज मैंने थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा काट दिया है, तो मैं बताऊंगी कि अगर प्याज कट जाता है ज़्यादा तो उसे कैसे रखना चाहिए। प्याज को दोस्तों हमेशा दस मिनट पहले ही काट के रखना चाहिए। दस मिनट से ज़्यादा लेट आप काट के मत रखिए कि ऐसा नहीं है कि आपको प्याज काट के रखना है तो आपने आधे घंटे एक घंटे पहले रख दिया। अब इतना प्याज मेरा एक्स्ट्रा बच गया है तो इस प्याज को अब हमें क्या करना है, सुबह तक आप इसे ऐसे स्टोर नहीं कर सकते कि टिफ़िन में रख दिया, किसी डब्बे में रख दिया और फ्रिज में रख दिया। ये प्याज जो है ना आसपास के कीटाणु को बहुत ज़्यादा अवशोषित करते हैं। तो इसको प्रिजर्व करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही उपाय है कि आप इसे सरसों के तेल में रखिए। ध्यान रखिए, प्याज जब भी काटना हो तुरंत काटिए, उसको दस मतलब दस मिनट से ज़्यादा काट के आप उसे मत रखिए। तो यहाँ जो मैंने कटा हुआ प्याज है उसको कटोरी में डाल दिया है। अब इसमें मैं सरसों का तेल डाल दूँगी और इसे मैं सुबह अच्छे से यूज कर सकती हूँ। जब मैं सब्जी बनाऊँगी तो उसको ऐसे डाल करके मैं फ्राई कर लूँगी। कटे हुए प्याज को दोस्तों कभी भी ऐसे मत रखिएगा, आप ध्यान दीजिएगा, ये रोगों का घर होता है कटा हुआ प्याज। तुरंत काटिए, तुरंत यूज किए, अगर एक्स्ट्रा बच गया तब आपको इसे सरसों के तेल में करके ऐसे रख देना है। तो चलिए अभी चलते हैं चने के सत्तू की तरफ। बातें थोड़ी ज़्यादा हो जाती हैं कभी-कभी।
तो दोस्तों सत्तू में पड़ गया प्याज। अब हमें इसको क्या करना है, इसमें डालना है थोड़ी सी मिर्च का अचार मैं डालूँगी। तो ये मैंने जो ये भरवा मिर्च होती है ना, उसका अचार का मसाला यूज किया है। आप चाहें अचार अगर आपके पास नहीं हुआ तो आप नींबू का रस भी यूज कर सकते हैं। इसे हमें खट्टेपन के लिए यूज करना होता है, लेकिन जब ये मिर्च का अचार हम डालते हैं तो इसका टेस्ट और भी अच्छा लगता है खाने में। तो यहाँ मैंने इसका मसाला थोड़ा सा डाल दिया है और अब इसमें हमें डालना है नमक।
और नमक डाल करके फिर से हम सत्तू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा चना का सत्तू जो है हो गया तैयार। और अब चलिए चलते हैं आटे की तरफ। तो आटे को एक बार दोबारा से फिर से आपको गूंथ लेना है ताकि ये और अच्छे से स्मूथ हो जाए। तो बस एक बार मैंने ऐसे हाथ लगा लिया, ये तैयार हो गया। और अब हमें क्या करना, appam के जो सांचा है तो यहाँ पे बारह पीस का appam बनेगा, बाटी बनेगी। तो यहाँ आटा मैंने उसी हिसाब से गूँथा है, आप चाहे तो इसको और बढ़ा सकते हैं। यहाँ मैंने केवल बताया, मैंने केवल तीन जन के लिए आटा बनाया है। तो अब आटे को हम उस साइज़ का काटेंगे ना, जैसे कि appam का tawa में जितनी आपको बाटी जिस शेप की रखनी हो तो उस हिसाब से हमें यहाँ पे लोइया इसकी तोड़ लेनी है। और इसे अच्छे से मसलते हुए हमने एक एक लोई को ऐसे बना लेना है, रोल करना है ऐसे ऐसे, और फिंगर्स के हेल्प से इसको शेप देना है बाटी का जो कवर बनता है वैसा। तो इस तरीके से, और बहुत ही पतला कवर तैयार करना है क्योंकि हमें इसे appam के तवे में बनाना है, तो जितना पतला रहेगा उतनी जल्दी ये तवे में सेक जाएगा। तो इस तरीके से इसका पतला कवर मैंने तैयार कर लिया है। तो दूसरा कवर भी बिल्कुल आपको ऐसे ही करना है। एक लोई लेना है, उसको हाथों से चिकना करना है इस तरीके से, और फिर से
सेंटर में थंब को रखना है और साइड साइड से फिंगर्स को रखते हुए ऐसे हमें बाटी का कवर तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपको नए हैं और आप बाटी का कवर इस तरीके से नहीं बना पाते हैं तो इसका भी सॉल्यूशन है मेरे पास। तो बस हमें लेना है एक चकला। चकला के ऊपर ऐसे आपको लोई को फिर से ऐसे चिकना करके रोल रोल करके चिकना कर लेना है। और चिकना करने के बाद बेलन की हेल्प से हमें जैसे हम रोटी बेलते हैं वैसे उसको बेल लेना है। बहुत पतला नहीं करना है क्योंकि हमें इसमें अभी जो चना का सत्तू है उसकी फिलिंग भरनी है। तो इस तरीके से मैंने इसको पतला कर लिया। अब बस स्पून की हेल्प से आपको इसमें चने का सत्तू डाल लेना है इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं चने का सत्तू बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी में डाल रही हूँ, आप चाहें तो ज़्यादा यूज कर सकते हैं। मैंने केवल इसलिए डाला है फ्रेंड्स कि जब हम appam ke Tawe में बाटी बनाएंगे तो बाटी हमारी अंदर से बिल्कुल कच्चा न रहने पाए। अगर आप केवल खोखला इस बिल्कुल ऐसे ही रोल कर देंगे बाटी तो वो बाटी अंदर से कच्ची रही जाती है और ये बाटी बहुत जल्दी सेक जाती है। मतलब आठ से नौ मिनट में आप appam ke Tawe पे इस बाटी को सेंक लेंगे। तो इसीलिए मैंने बहुत ही थोड़ी सी क्वांटिटी में चना का सत्तू भरा है। तो एक बाटी हमारी तैयार हो गई, दूसरी वाली बाटी भी ऐसे ही हल्का सा फिर से इसको आप फिंगर की हेल्प से चिकना कर लीजिए और उसमें एक चम्मच, एक चम्मच भी नहीं, थोड़ा सा ही मैंने चना का सत्तू लिया है। और हाँ, अगर आपको चना का सत्तू पसंद है ना तो आप और भी ज़्यादा इसमें भर सकते हैं, इसमें बहुत ही अच्छे से वो भर जाता है। और इसको बीच में ऐसे सेंटर से दबाते हुए हमें इस तरीके से इसको एकदम ऊपर से इसका है चिपटा कर लेना है। ध्यान देना है इसको, मतलब मैंने इस तरीके से इसको और चिकना कर लिया कि जो बाटी हमारी फटनी नहीं चाहिए। इस तरीके से इसको हमने रोल रोल कर लिया है और ये बाटी भी हमारी तैयार है। थोड़ा सा और इसको शेप दे देती हूँ, चिकना कर देती हूँ।
तो बस ये भी देखिए तैयार है इसका बॉल एक बाटी का।
फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो एक बा, मतलब बाटी बनाते टाइम इसके अंदर आप हल्का सा देसी घी लगा सकते हैं, उससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। और बिल्कुल उसको भी पहले के जैसे ही हमें वैसे बना लेना है, बाटी का शेप दे देना है और हमारी ये वाली बाटी भी तैयार है। तो इस तरीके से दोस्तों सारी बाटी हमने तैयार कर ली है और अब चलते हैं इसको सेंकने की तरफ। तो यहाँ appam ke Tawe को मैंने गैस पे लो फ्लेम पे पहले ही हीट करने को रख दिया था और अब इसमें हम अपनी सारी बाटी ऐसे रख लेंगे और रख के लो फ्लेम पे ही इसको थोड़ा सा हम सेंकेंगे पलट पलट के इस तरीके से। कुछ ही सेकंड्स में ये सेकना शुरू हो जाता है। तो पहले हमें यही करना है कि इसको अच्छे से सेकना है, हाथों को बचा के सेकिएगा। यहाँ मैं मैंने चिमटी का यूज़ किया है और ये देखिए अभी खुले में इस तरीके से हमें सेक लेना है ताकि बाटी जो है हल्की हल्की सिकनी स्टार्ट हो जाए। उसके बाद हम इसे कवर करेंगे। तो सारे बाटियों को पलट पलट के मैंने थोड़ी देर के लिए ऐसे ही सेंक लिया है। अभी ये बिल्कुल भी अंदर से नहीं पकी हैं, बस मैंने इसे ऊपर का कवर केवल इसका सेका है। अब इसके बाद मैं इसे इसके कवर से ढक दूंगी ताकि अंदर से बहुत ही अच्छे से स्टीम हो जाए, पक जाए।
कवर करने के बाद आपको थोड़ी थोड़ी देर करके इसको चेक कर लेना है, इसको पलटते जाना है। इस तरीके से देखिए इसको मैंने पलट पलट के इसको आ, सेंक लिया है। बीच का जो बाटी है फ्रेंड्स जल्दी सेक जाता है, तो उस बीच की जो बाटी उसको साइड करके साइड वाली बाटी आप इसमें कर दीजिएगा। और फ्लेम को मीडियम ही रखिएगा, लो टू मीडियम रखिएगा, हाई फ्लेम मत कीजिएगा। बहुत ही सावधानी से इसको आपको सेकना होता है, नहीं तो जलने का चांस ज़्यादा हो जाता है। थोड़ी सी सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी वाला हाल होता है। तो बस इसे हम पलट चुके हैं, सेक चुके हैं। एक बार फिर से इसको हम कवर कर देंगे। और ये देखिए इस तरीके से कितनी अच्छी सी बाटी सेक के तैयार हुई है फ्रेंड्स। बीच बीच में बाटी फट भी गई है और अंदर से भी ये बहुत ही अच्छे से सेक गई है। खाने में बिल्कुल भी कच्चापन का एहसास नहीं होता, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में फ्रेंड्स। आप भी appam के ऐसे तवे में बाटी बनाइए ज़रूर। देखने में भी छोटे छोटे से बाटी के बॉल भी ना बहुत ही सुंदर लगते हैं appam के तवे में, और बनाना भी बहुत ही ईजी है। तो यहाँ पे बस हमारी बाटी तैयार हो चुकी है। तो इसको हम हल्के से ऐसे घी में डिप करेंगे। और अगर आप घी ज़्यादा नहीं खाते हैं मेरी तरह, तो जैसे बहुत लोग क्या करते हैं कि बाटी को बीच से तोड़ा और घी में डिप कर दिया, लेकिन मैं ऐसे नहीं करती। मैं ऊपर से बस ऐसे ब्रश से बाटी में घी लगा देती हूँ। अच्छा, अगर आपने बाटी पहले से बना के रख लिया है ना, तो आप बाटी को कपड़े में करके कैसरोल में रख दीजिए, वो काफ़ी देर तक गर्म रहती है। अभी मुझे तुरंत सर्व करना है, इसलिए मैंने इसे कपड़े के अंदर, कैसरोल के अंदर नहीं रखा है।
तो बस batichokha की थाली हमारी तैयार है। बाटी है, चोखा है, प्याज है, नींबू, हरी मिर्च है। बस मतलब देख के फिर से मुंह में पानी आ गया, एक बार तो बना करके खा ही चुकी हूँ। तो फ्रेंड्स बाटी की ये रेसिपी आपको कैसी लगी, है ना आसान, बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much for watching.